बेटे, हमारा फंडामेंटल्स ऑफ पार्टनरशिप वाला चैप्टर कंटिन्यू है, जिसमें कि हमने सबसे पहले profit and loss appropriation account बनाना सीखा था, फिर उसके बाद में हमने पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनाना सीखा था, हमने ये सीखा था इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे कैलकुलेट करते हैं, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे उसको पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हैं। अब ये सब बनाते समय देखिए गलती तो सबसे हो जाती है, हमसे भी हो सकती है, आपसे भी हो सकती है, तो अकाउंटेंट भी एक इंसान है, उससे भी गलती हो सकती है। हमने इलेवेंथ में भी सीखा था कि अगर कभी कोई गलती हो जाती है, कोई एंट्री करते समय गलती हो जाती है, तो हम उस गलती का सुधार करते हैं। उसका हमारे चैप्टर का नाम था, अगर आपको याद हो, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स। तो ऐसे ही यहाँ पर अगर अकाउंट्स क्लोज होने के बाद में हमें कोई गलतियों के बारे में पता चले तो उसका केवल एक ही हमारे पास इलाज है, अगर कोई गलती हो ही गई है तो हमें उसको ठीक कर लेना चाहिए। तो उस गलती का सुधार करने के लिए हम एक टेबल बनाते हैं जिसको कि हम एडजस्टमेंट टेबल या एडजस्टिंग टेबल बोलते हैं, और उसकी मदद से हम एक रेक्टिफाइंग एंट्री पास करते हैं जिसको कि हम एडजस्टिंग एंट्री बोलते हैं यहाँ पार्टनरशिप में। अब देखिए ये गलतियाँ हमारी क्या-क्या हो सकती हैं। अकाउंट्स क्लोज होने के बाद में हमें क्या-क्या गलतियाँ पता चल सकती हैं। या तो हम कोई चीज़ भूल गए, ओमिट, ओमिट हो जाने का मतलब या तो हम कुछ भूल गए हैं या फिर हमने कुछ गलत लिख दिया। ओमिटेड, ओमिटेड मतलब लिखना भूल गए या फिर हमने कुछ गलत लिख दिया। ओमिटेड, भूल गए। क्या भूल सकते हैं हम? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लगाना भूल गए, हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स लेना भूल गए, हम उनसे सैलरी लेना, सैलरी देना भूल गए, हमने प्रॉफिट शेयरिंग रेशो नहीं लगाई हमने। गलत क्या हो सकता है? हमने गलत इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लगा दिया, यानी कि हमें पाँच परसेंट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना था, हमने सात परसेंट दे दिया। या इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, हमने पाँच percent of interest on drawings लेना था लेकिन उसकी जगह हमने three percent interest on drawings ले लिया। सैलरी हमने ए को देनी थी, हमने बी को दे दी, या इस तरह की कोई भी गलती। और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हमने बराबर बराबर की जगह हमने three is to two is to one लगा दिया, या three is to two is to one की जगह two is to three is to one लगा दिया। तो ऐसी गलतियां हमसे हो सकती हैं। ये अलग-अलग गलतियों के आधार पर हम अपनी एडजस्टिंग टेबल बनाते हैं जिससे कि हम क्वेश्चंस को करते हैं। अब इसमें हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं। क्या what steps we have to follow while performing such kind of questions, तो ये नोट कर लीजिए। स्टेप वन, सबसे पहले पास्ट एडजस्टमेंट वाले क्वेश्चंस करने के लिए सबसे पहले ओपनिंग कैपिटल चेक करो। ये नोट कर लेंगे। धीरे धीरे वीडियो को पॉज करके चीज़ें नोट करते रहेंगे। इसको वन फ्लो में वीडियो को देखने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। इसको धीरे धीरे रुक रुक के रुक रुक के वीडियो को देखिएगा और लिखिएगा। Step one, opening capital check करें। सबसे पहले आप अपनी ओपनिंग कैपिटल चेक करें।
अगर फिक्स्ड कैपिटल है तो तो वही ओपनिंग कैपिटल है। इसके बारे में हम और डिटेल में चर्चा करेंगे जब मैं ऐसा क्वेश्चन लूँगी, लेकिन अगर क्वेश्चन में फिक्स लिखा हुआ है तो आपको याद होगा हमने डिस्कस किया था फिक्स्ड कैपिटल होती है तो वही हमारी ओपनिंग होती है, वही हमारी क्लोजिंग होती है। और अगर फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, याद है आपको हमने क्वेश्चन किया था कैपिटल अकाउंट बनाने के दो मेथड्स थे, कौन से कौन से? फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट मेथड और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट मेथड। जब फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट होता था तो हम दो अकाउंट बनाया करते थे, कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट। और जब फ्लक्चुएटिंग होता था तो सारे फ्लक्चुएशन, सारे बदलाव एक ही कैपिटल अकाउंट में होते थे। और फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट मेथड में इसका जो बैलेंस होता था वो सेम रहता है, वही ओपनिंग वही क्लोजिंग। तो फिक्स्ड है, मैंने कहा कि अगर फिक्स्ड है तो कोई समस्या आने ही नहीं वाली, वही ओपनिंग होगी। Step two, interest on capital और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स की कैलकुलेशन करके रख लो। जब आप क्वेश्चन शुरू करेंगे तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स की कैलकुलेशंस करके रख लेंगे। Step number three, adjustment table बनाओ। अब देखेंगे हम एडजस्टमेंट टेबल कैसे बनती है। एडजस्टमेंट टेबल बनाने से पहले मैं एक क्वेश्चन दे रही हूँ, इस क्वेश्चन को नोट कीजिए, वीडियो को पॉज करके ये स्क्रीन सामने रख के इस क्वेश्चन इसको नोट कर लीजिए। नोट कर लिया। क्वेश्चन क्या है देखिए, कैपिटल फिक्स्ड है, दो पार्टनर्स हैं पी एंड क्यू। पी की कैपिटल है एक लाख रुपए, क्यू की कैपिटल है पचास हजार। Interest on capital at the rate of ten percent per annum, Q की भी at the rate of ten percent per annum. अब गलती हमसे क्या हुई है, the profit was divided, the profit was distributed without providing interest on capital, यानी कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिए बिना ही हमने प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। क्या प्रॉफिट है, कितना प्रॉफिट है, ये अभी इस क्वेश्चन में नहीं लिखा हुआ है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे अभी ऐसा क्यों है। फिर लिखा है past adjustment entry, adjustment entry हमें पास करनी है। अब एडजस्टमेंट एंट्री पास करने के लिए सबसे पहला काम जो है वो हमें ये करना है कि हमें एडजस्टमेंट टेबल बनानी है। जैसे मैंने आपको पहले बताया था एडजस्टमेंट टेबल, जैसे मैंने आपको यहाँ पर दिखाए जितने पार्टनर्स हैं हम ऐसी एडजस्टमेंट टेबल बनाएंगे। ये पर्टिकुलर्स के लिए इतना ही कॉलम छोड़ेंगे। जैसे दो पार्टनर्स हैं तो यहाँ पर P, यहाँ पर Q, यहाँ पर फर्म, ये P आएगा यहाँ पर, यहाँ पर Q आएगा, यहाँ पर फर्म आएगा। ये इसको बिल्कुल ऐसा मान के चलिए जैसे कि ये कैपिटल अकाउंट हो। ये P का कैपिटल अकाउंट, ये Q का कैपिटल अकाउंट और फर्म का ऐसे मान के चलिए जैसे कि P and L appropriation account बनता है, ये सोच के चलिए। और फिर उस इमेजेस को अपने दिमाग में जब आप लेकर आएंगे, यहाँ पर शॉर्ट शॉर्ट लिख लीजिए तो अभी हिंट के लिए कि जैसे कि हमें कैपिटल अकाउंट बना रहे हो, और हर उसके दो कॉलम्स डिवाइड कर लीजिए, जैसे P का डेबिट क्रेडिट, Q का डेबिट क्रेडिट और फर्म का डेबिट क्रेडिट। अब जो जो हमसे गलतियां हुई हैं उन गलतियों को हम यहाँ पर ठीक करेंगे। कैसे ठीक करेंगे?
देखिए यहाँ पर एडजस्टिंग टेबल मैंने आपके लिए बनाई है। वीडियो को पॉज कर दीजिएगा और पहले ऐसी एडजस्टिंग टेबल बना लीजिए। Particulars P Q firm debit credit debit credit debit credit बना लिया है। अब एक एक गलती को हम देखते जाएँगे और यहाँ पर रिकॉर्ड करते जाएँगे। देखिए कैसे रिकॉर्ड करेंगे एक एक गलती को। उसने सब, मैंने आपको बोला स्टेप वन है ओपनिंग कैपिटल चेक करो। इस क्वेश्चन में हमने चेक किया और उसमें लिखा है अगर कैपिटल फिक्स्ड है तो वही ओपनिंग कैपिटल है, कोई टेंशन ही नहीं है। इस क्वेश्चन को हमने ऐसा ही लिया है, कैपिटल फिक्स्ड है, यही हमारी ओपनिंग कैपिटल है, एक लाख और पचास हजार। दूसरा मैंने बोला इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स को कैलकुलेशन कर लो। हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स की कैलकुलेशन करी तो एक लाख का दस परसेंट हुआ दस हजार, पचास हजार का दस परसेंट हुआ पाँच हजार। ये हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दोनों का कैलकुलेट करके रख लिया। अब स्टेप थ्री है एडजस्टमेंट टेबल बनाओ, जो कि मैंने आपको कहा यहाँ पर बनाने के लिए। अब एडजस्टमेंट टेबल में बच्चों आपको सबसे पहला नाम लिखना है जो आपसे गलती हुई है। क्या गलती हुई है हमसे यहाँ पर? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमने यहाँ पर लिखा। अब कैपिटल अकाउंट को याद करो, कैपिटल अकाउंट में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपने कहाँ लिखा था, कुछ याद आया? ये देखिए मैंने आपके लिए कैपिटल अकाउंट का फॉर्मेट निकाल कर रखा है। कैपिटल अकाउंट में interest on capital by interest on capital यहाँ पर था, तो हमने यहाँ पर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पी के खाते में यहाँ पर लिखा क्रेडिट में दस हजार। बिल्कुल ऐसे ही क्यू के खाते में क्रेडिट में लिखा पांच हजार। अब फर्म के लिए, फर्म के लिए मैंने आपको बताया था, फर्म के दृष्टिकोण से हम क्या बना रहे हैं एक तरीके से P and L appropriation account. जरा सोच के देखिए, P and L appropriation account में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कहाँ लिखा होता था? डेबिट साइड में। इसलिए यहाँ पर फर्म के खाते में हम डेबिट साइड में यहाँ पर पंद्रह हजार लिख देंगे, फिफ्टीन थाउजेंड। ये हमने यहाँ पर फिफ्टीन थाउजेंड लिख दिया। ये हमारा पहला काम पूरा हो गया। जो हमने नहीं दिया था, जो हमसे गलतियां रह गई थी, हमने उन गलतियों को ठीक कर दिया। अगर ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया होता तो पी के क्रेडिट साइड में आ रहा होता, क्यू के कैपिटल के क्रेडिट में आ रहा होता और फर्म के डेबिट में आ रहा होता। अब क्या करेंगे, अब हम फर्म का टोटल करेंगे। सबसे पहले इधर आया क्रेडिट साइड में, अगर पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में क्रेडिट साइड में डिफरेंस आता था, क्रेडिट साइड में डिफरेंस आता था, क्या होता था वो? लॉस। इसीलिए इस पंद्रह हजार का नाम हमने क्या रखा है यहाँ पर? लॉस। ये फिफ्टीन थाउजेंड लॉस को हमने पी और क्यू में बांट देना है। कैपिटल अकाउंट याद कीजिए, कैपिटल अकाउंट में लॉस किस तरफ लिखा जाता था? अगर P and L appropriation account में लॉस होता था तो कैपिटल अकाउंट में to P and L appropriation यदि लॉस है तो। तो हमने यहाँ पर लिखा जाता था डेबिट साइड में, इसीलिए इस लॉस को हमने यहाँ डेबिट साइड में लिखा सात हज़ार पाँच सौ, क्यू के डेबिट साइड में लिखा सात हज़ार पाँच सौ, क्यों लिखा सात हज़ार पाँच सौ? Because the profit sharing ratio is not mentioned in the question. तो अगर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो मेंशन नहीं होगी, in the absence of partnership deed, हमें पता है that the profit sharing ratio will be equal. तो ये लॉस हमने इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। ध्यान से देखिएगा हमने क्या किया, जो हमसे चीज करनी रह गई थी वो हमने लिखी स्टेप वन। स्टेप टू, हमने फर्म को बैलेंस करके प्रॉफिट या लॉस निकाला, क्रेडिट में आया इसलिए लॉस है, इसको डिस्ट्रीब्यूट करा, कैपिटल अकाउंट में पोस्ट किया लॉस के नाम से। अब तीसरा काम करना है हमने बैलेंस निकालने का। देखिए बैलेंस कैसे निकलेगा, पहले पी को देखिए, इधर टोटल टेन थाउजेंड, ये हम रफ में कैलकुलेशन करते हैं, इधर टोटल साढ़े सात, दस साढ़े सात, कमी किधर है, इधर कितने की कमी है, दो हज़ार पाँच सौ की। और आपको पता है जब कैपिटल अकाउंट क्लोज होता है तो, या कोई भी अकाउंट क्लोज होता है तो उसकी फिर लास्ट में ब्रॉड डाउन करने के लिए क्रॉस पोस्टिंग करते हैं, इसलिए ये हो गया two thousand five hundred credit. कौन सी साइड में है ये, क्रेडिट साइड में। अब क्यू को देखिए, क्यू के केस में डेबिट साइड में सात हज़ार पाँच सौ, क्रेडिट साइड में पाँच हज़ार, इधर ज़्यादा इधर ज़्यादा, किधर डिफरेंस है, क्रेडिट साइड में कितने का, दो हज़ार पाँच सौ का। ये दो हज़ार पाँच सौ हमने इधर करा तो ये आ गया टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का डेबिट। याद रखिए फर्म में कभी भी डिफरेंस नहीं बचेगा, फर्म का हमेशा टोटल सेम आएगा, फिफ्टीन थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड। ये जो हमारा अमाउंट आया, क्यू का टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड डेबिट और पी का टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड क्रेडिट, ये वो कमियां हैं जो हमें ठीक करनी है। इसकी रेक्टिफाइड एंट्री कैसे पास होगी, because the capital is fixed. जब कैपिटल फिक्स्ड होती है तो कैपिटल अकाउंट से कोई ट्रांजैक्शन नहीं होती, सारी ट्रांजैक्शंस होती हैं <clears throat> करंट अकाउंट से। तो हमारी एंट्री हो जाएगी क्यूज करंट अकाउंट डेबिट, क्योंकि ये डेबिट में बैलेंस आ रहा है, टू पीस करंट अकाउंट दो हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार पाँच सौ, और नरेशन हो जाएगी एडजस्टिंग एंट्री पास्ट। ये नोट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। पहली बार में ये एकदम से समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है, वीडियो से समझने में थोड़ी और कठिनाई आ सकती है, तो मैं दोबारा से आपको समझाने की कोशिश करूंगी। पहले इस वीडियो को एक बार दोबारा से देखिएगा।